कि अजयileri व्याजिक वेलकम टूलो ते वोएसर द इस्प्टलिय कि लिए रही वद 중 Is McL is just jetzt एक बार जल्दी से बताऊंगे मेरी वोजो स्ट्पलिय की लियर रही वेस अभी कौऊ को और फिर स्टार्ड करते हैं भी ऊपर चलदी से मताऊंगे मेरी वह सो डिस्प्ले के लिए रहे है सब इक बार घंब तो एक बार सभी थंब कर दो भी Tube एक बार सभीमअदेंगे लिए और जलदी बता हैं कोई कमस्य तो नहीं है डी campaigns पे लिए फिर सथार्ट करते हैं कहाने को ठीक बार जल्दी से सभी स्टूडेंट थम कर देंगा भी यह एक बार सभी स्टूडेंट थम कर देंगा भी यह कि आजब भी सभी कि अजब भी सभी ठीक है बहुत बढ़ा बहुत बढ़ा यह ABCD कोन है एक बार अपना नाम लिखो भई कोन है यह ABCD लिख रखा उस बच्चे न सही तरीके सा नाम का नहीं पता चला एक बार नाम लिख दो भई और फिर स्टार्ट करते हैं आग की चीज ठीक भी यह जल्दी से एक बार सभी एक और सभी मैसेज कर दिया अपने साथियों को भी घड़े और फिर स्टार्ट करते हैं बहुत बढ़ियां और बहुत महत्तपून के लास रहने वाले हैं ठीक है ओक के अभी ऑख बहुत बढ़ियां इंग भी बहुत बढ़ियां अ जल्दी से आज वो भी सभी कि आजो वे सभी कि आजो वे एक बार सभी जो जुड़ता रहा है वही एक बार जल्दी से थंब करते रहा हो भई ठीक वे एक बार सभी थंब करते रहा हो और अजल्वसकार जी नमस्कार जी आczenie शोचाह एविग करेंदे को जल्दी स्टार्ट करते हैं अघरे पर सबस्क्राइब के। कि तो हमारे यह जो चल लिती शीरीज यह इल्यक्तु मैगनेटिक है और यह यूनिटक फ़स्ट चल लुए यह यह अ आज यह ष्ट और यह लाक्चर यह कोंवे य touched को सदूरे नमबर का चल घेविए ठीक है भी लेक्ट्र नमबर दो ठीक है भी गिविए जल्दी से एक बार बताउंगे कोई दिक्क रिख समस्यदा किसे भी स्टूडेंट को ठीक और सबसे पहला टॉपिक आज का सबसे पहला टोपिक आज का बहुत मैंत पून है एलेक्ट्रिक एलेक्ट्रिक विल्ड इसकी और इसकी जो भी प्रोपेटिक थोड़ा नेचे लिखे सर बिल्कुल ओके भई को लिजो भी अब बताओ टिक समस्य तो ना साइः वई आव ही सब बढ़िया है कोई समस्य तो नाव है कि एक वरठावागर दो कोई हिस है कि इसे डीये ए अको दीखां में दो भई मिस्क यो थोड़ा धिहां से समझेंगे एक सभी स्टुडेंट आजाओ भई एक बार सभी स्टुडेंट आजाओ भई एक बार जल्दी से सभी स्टुडेंट आजाओ भई फिर स्टार्ट करने में बड़ा मजाएगा ठीक है अब ऐसे मान के चलो कि अगर सपोज करो हमारे हमारे पास में कोई भी चार्ज रखा हुआ है क्या रखा हुआ भीया हमारे पास में कोई भी चार्ज रखा हुआ है सपोज करो कोई भी एक चीज को मनने चार्ज कह दिया हूँ कोई भी एक चीज को मनें क्या कहा दिया भी चार्ज कहा दिया ंहां चार्ज कहा दिया ओ손 के थिक है रडщ कहा दिया ओ корпॉम्प का मतलब है helping समूत तो अहरे उस चारज तरह एक ऐसा partly हो जाता है रिगारे मोजले किसी भी पॉइंट चार्ज Efendi पार्टिकल को आप इसमें रखते हो। अगर पॉइंच चार्ज पार्टिकल की बाद करूंदे मैं १। st नोट से रेपर्जेंट करता हूं। कि सरी पर चैन करता हूं। क्यू नोट्स है अधिकतर पॉइंट चार्ज पार्टिकल जो है बिद्दू आवेज जो है हमेशा 90% केस में पॉजिटिव लिया जाता है क्या बताया मनें पॉइंट चार्ज पार्टिकल 90% केस में कैसा लिया जाता है पॉइंट चार्ज पार्टिकल 90% जब भी कभी इस पॉइंट चार्ज पार्टिकल के बात होगोगी तो मैं कहा करोओं कितना प्लसक्यू नोट यानि कि बिंदू आवे इसका बात करकुरूआ आवे इसका बात करकुरूआ या फिर या फिर इसका दूसरा भी नाम है test charge particle test charge particle तो तब भी यही रहा करेगा और 90% case में कैसा लिया जा गरेगा positive लिया जा गरेगा 90% case में आगी बात समझ मैं अब यदि कोई ऐसा field किसी भी चार्ज गुरुप का कोई ऐसा फिल्ड जिसके जिसके इस फिल्ड के अंदर इस पॉइंट चार्ज पार्टिकल को रखने पर इस पॉइंट चार्ज पार्टिकल को रखने पर यह क्या गर है यह क्या गर है मतलब या तो यह रैपल संस ओकर है यह वाला यह तो रैपल हो रहाई तो खराए और अधर्वा अच sommes open में अब फिर रेंपिधकर्षान सो और पवर जो ग में चलीं सीर दॉन और टौल्ट को बोलते हैं यानिकि यह दि मतलब एक एक हैं से फिलड शर्चिंग जिसमें एक हैं से जीकिशन बनेट को प्लेस करने पर पॉइंट चार्ज पार्टिकल को रखने पर बिंदो आवेस को रखने पर पॉइंट चार्ज पार्टिकल को प्लेस करने पर या रखने पर यो पॉइंट चार्ज पार्टिकल क्या सोकर है दो प्रोपर्टी में से एक प्रोपर्टी सोकर है या तो यो अट्रे अगरจะंतर साब मैं तो ऐसे फिल्ड को बोलते हम इंक्या एक्टरिक फ्रिल्ड व्याज़त होरा हैं बोलते हैं क्या इलट्रिक फिल्डव का पिल्ड बोल देूं बहुत एक्या कि राव झात खेत्र से को दिख नोसा तो ना है ठीगों जल्दी है जल्दी से यहां तक कर एक बार नोट कर लोु legitimate चि chemical जल्दी से नोट कर लैंसे हो यहां तक है okay जो कोई समस्थे तो ना किसी को भी जल्दी से बताओ पोई का समस्थे तो ना है और फिर इस्टार्ट करताँ अग्यए ंहित आक एक कर दो ठीक है भई एक बार सभी थम्ब कर देंगे एक बार सभी थम्ब कर देंगे भई यह ठीक है बहुत बड़े है भोछां बहुत बड़े हैं देखर की अगर मैं आप से कहले हूं कर और मैं आप से लगों अ कि इससी के जैसे एक चीज और है कि इसीरो एक है चीज आयां अर अरफ हो इस पसे देख लेते हैं ए है करेट्रिक ब democrat की सब्सक्रा की देख crumbs किसे कि एक बार वेद्द्रभर्वक भी देख लेते हैं कियar लातिक फोर्स कुविए यतफ्राइब की अ अगर मैं आप से कहल लगोGreen अगर делать मेरे पास दो पूंण चार्च चार्च मालब दो चार हट रखे वैं एक तो प्लस क्यों एक माइनस क्यों दो preparand different के फीक है। अब एक बात बताओ एक बात बताओ चाहे अगर मैं सपूज करओं दो different different वाले को ले करे चलो तो यह साघ्र करेगा इधर की तरफ नहीं होगा यह इधर इसकी तरफ नहीbies दाइट्रैक्त होगा या फीर दूसरा केश सकता है यह यह माईनxt और दूसरे वाला यह माईनस ठीक हम किरान तो क्या होगा ये लून् ragagen वाले होगे तो रप्रेज करएंगे एक बाहर की तरह भार की तरफ न जाओंगे या 30 ला केस ऐसा हो सकता है, एक positive, ये वाला positive, एक दूसरे वाला positive, तो तब भी तो क्या होगा, तब भी तो क्या होगा, रैपल्सन होगा भार की तरफ ने, परतिकर्शन होगा भार की तरफ ने, ठीक, इसी परकार से कहने का मतलब है, चाहे attraction हो रहा हो, चाहे attraction हो रहा हो, चाहे रैपल्सन इन सब को APP कि सबके बीच में चाई बार्टिकल का और पृटिकल को मैं कहां दिता हूं चार्ज बार्टिकल आपार्टिकल और चाई वो सेम चार्ज का है चाहे वो सेम चार्ज का है चाहे वो डिफ्रेंट चार्ज का है कैसा है चाहे वो डिफ्रेंट चार्ज का है यानि कि या उसके आवेस समान भी हो सकते है या अलग लग भी हो सकते है जैसे मन नहीं हाँ पर दिखाया आपको तो भया उन दुरनों के मालो चाहे इस केस में भी फोर्स लगेगा इस केस में भी फोर्स लगेगा मालों अंदर की तरफ आ रहे हैं तो अट्रेक्शन फोर्स काम करेगा बाहर की तरफ ने जा रहे हैं तो रैफल्सन फोर्स काम करेगा तो ऐसे फोर्स को हम बोलते हैं जो मालों डिफ्रेंट चार्जिस को और सेम इन चार्जिस को पास में लाने पर या तो attractions होकर है या या रैपलशन होकर है तो a एसे force को बोलते हैं electric force क्या बोलते हैं या ऐसे force को electric force ठीक है या क्या बोलते है electric force वयदुत बल कोई दिक्क्त समस्य किसी भी जल्दी से बता ओग ऐसे फोर्स को क्या वोलते हैं वैद्दुत्स पहल फिकवे जल्दी से बताओं यह समle mm बीच में हमने बताया है शाहे कोई 2-4 दिस ले लिए हमने डो चाहए बट टो टबंस्ध शेम हो या डेम चार्जिस रखने पर या या दम सबस्क्रस बनता है चाहे वह अट्रेक्शन 400 चाहे वह रैपलाइस भरस हो तो ऐसे फोर्स को हम बोलते हैं उलत्रिक फोर्स क्या बोलते हैं और या अलाक्त फोर्स समझ मा आगे सब्सक्त्राकर समझ मा आगे हो तो ठीक है भी जल्दी से बताऊंगे अगर समझ मा आगे हो तो जल्दी से आगे चलेंगे भी याम ठीक है अब हम समझते हैं इलेक्ट्री फिल्ड लाइनस लाट्री लाइनस के लिए सबसे पहला हम उपले वाले कंसेट पर जाना पड़ेगा यहां पर यहां पर वापिस जाना पड़ेगा ठीक है तो अपो चलो मैं अलग से बता दिता हूं अलग से बता देता हूं एलेक्ट्रिक फिल्ड लाइन्स का कंसेप्ट भी ठीक है वह यहां एलेक्ट्रिक फिल्ड लाइन्स का कंसेप्ट भी अलग से बता देता हूं है रेखाय है या फेर वयत्त बल रहाएं वयत्त बल रहेख़ए मेरे वैंbul रहे owning अदे पॉल रहे थोड़ा धित संक्युंकत है यह क्षोड़ा ध्यान से संभी ंश्राइब से ध्यान प्रॉवक react अगर मैं आप से कहले लगूं मालो सपोज करो मेरे पास कोई भी मालो मेरे पास कोई भी चार्ज गुरूप है चार्ज गुरूप को मतलब है एक साइड में मनने पोजिटिव रख दिया एक साइड में मनने नेगिटिव रख दिया और इसके चार तरफ एलेक्ट्रिक फिल्ड जन्नेट हो गया वानलो यह electric field है ठीक है भीया क्या जन्नेट हो गया अब यदि किसी भी point charge particle को आपने यहां पर रख दिया क्या रख दिया plus Q charge को यहां पर रख दिया तो क्या करेगा यह क्या करेगा यह यह क्या कर सकता है या तो attractions हो कर सकता है सकता है यह रैपल संसों कर सकता है इसमें दो केस हो सकते हैं या तो रैपल संसों कर सकता है या अट्रेक्शन सों कर सकते है तो इसका मतलब है यह पॉइंट चार्ज पार्टिकल जो है यह पॉइंट चार्ज पार्टिकल जो है थोड़ा सा या तो इमेजनरी लाइन ट्रेस करे करेगा यानि कि कालपने करेखा है ट्रेस करेगा यह पॉइंट चार्ज पार्टिकल जो है यह हमारा यह जो पॉइंट चार्ज पार्टिकल है पार्टिकल है यह अट्रेक्शन करते वक्त अट्रेक्शन करते वक्त या फिर रैपल्सन करते वक्त या फिर रैपल्सन करते वक्त क्या सो करेगा यानि कि यह बिंदू आवेश जो है हमारा यह जो बिंदू आवेश है यह वाला यह पॉइंट चार्ज पार्टिकल कुई तो मैं बोलता हूं बिंदू आवेश यह प्रिक्षन आवेश ठीक है यह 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 तो आगरसंस हो करेगा इस फिल्ड में रखे जाने पर बाइ इस फिल्ड इंगा रखे जाने पे आगा तो आगरसुन करेगा या फिर पतिकरशन वोगरेगा खरेगा तो जिसके कारण जिसके कारण यह imaginary lagn phones करेगा फल्व अपने करेगा पतो बनाओगा अपना रपनीको लाउन सत्थ जो है क्या करेगा काल्प laughing करेखा है थे करेगा इंग है ऑफ खेश करेगा ड्रेक्ट करने मतलब इस यह आख आड अगया यन अंदर की तरफ नहें क्या बोलते हैं मैं सब्सक्राइब है कि या फिर है टोड़ी बहूरी को समझ इन है OF Bay expand में ईवक्या मैए हो विद्धैंग बल रेकर दिने वैडसे आओ समय मां इस एक बहусов कर दोगर समिज मां ईतो जल्द से सभी स्टूडेंट एक बार जल्दी से सम्वी स्टूडेंट थम्प कर देंगे भ 줄 और फिर आगे चलते हैं कि अधिक विया सभी एक बार थंब करते हो जल्दी से एक बार सभी स्टुडेंट थंब कर देंगे भीया अधिक बहुत बड़िया अब मैं आपको प्रोबन बताता हो यह इंपोटेंट यह आपकी पूछ लियाते थि मतलब डो नमबर मैं फिल द लाइन्स की आपके पूच लियाते थे दिप ब्रौपर्टी ए प्रोपर्टी हुआ ए पॉपर्टी आप कि लेक्तरिक skills यह ओप हैं वैद्दूत ना कि वैत्दूत फल रेखाओ के गुन मी में ख़ूसरं ना कि कशुंच है एक बार सब्सक्राइंस समझें तक किसी भी इसटुडन्ट कोहा कोहां तक कोई दिक्त समझे ना है जल्दी से बताओ किसी भी स्टुडाइंट को यहां तक तो कोई दिक्कत समझ्षा ना है कि इलेक्टिक फ्रील लाइन्स में कोई दिक्कत समझ्षा मतलब अभी दिखाए दे रहाना सब बढ़िया एकदम तो सबसे पहले नंबर की प्रोपर्टी बताता हूं मैं आपको सबसे एक पाहं की मैं अगर सपोच करो यह चार्ज के तोर पर पिव लुडिया क्या ले लिए भी हैं आपकैस नोट चल्ट रहा हुगा थीका भी यंथ अब बाता हूं यहां भी तो क्या करेंगे या पस्मेद रहावर की तरफ नहीं तो होता है तो इस विजे से इस विजे सा आप पहली को क्यों चार्ज है वारे पास ये दी प्लस क्यों चार्ज है हमारे पास तो एलेक्टिव फिल्डाइन какी तरफ नहां होोगी है तो हम यहां पर लिख देंगे युज्टू आ युज्टू है कि यू तो पोजेटिव चार्ज टीफ पोजेटिव चार्ज अचैङ्utan意ड्टिव फील्ड फील्ड लाइन्स tear इसका मतलब है अगर प्लस क्यू चार्ज यहां पर रखा हुआ है तो एलेक्टिक फिल्ड लाइन्स की डिरेक्शन कैसे रहा होगी भार की तरफ नहीं कैसे रहा होगी भार की तरफ नहीं पहला पॉइंट समझ मां आगे सभी को एक बार सासा थंब करते रहो भाईया फिर इसके बाद दूसरा पॉइंट ध्यान पूर्वक समझेंगे अब की बार मनने इलेक्टिक फिल्ल लाइन्स के तोर पर मनने चार्ज ले लिया आपकी बार नेगिटिव कैसा ले लिया करेंगे इस लिए और फिल्लाइन की डिरेक्शन कैसी हो जाओगी अंदर की तरफ नूसे प Real avant Tous या कीषा करेंगे तो इस विजह से हम कह सकते inward case, inward, अंदर की तरफ inward case, समझमा आगी आपको ये सभी बात, जल्दी से बताओ, दोनों property समझमा आगी आपको भहुत बढ़िया तरिक्के से, अब तीसरी property देख लो, एक बार ध्यान से, तीसरी property एक बार ध्यान से, अगर मनने एक बार ले लिया positive और एक बार कीसा ले लिया negative तो हमेसा electric field lines positive में से निकल के हमेसा negative में enter करती भी दिखाई देंगी निकल के किस में enter करती भी दिखाई देंगी आपको यानि कि a on Jeffrey line से में एक पॉसिटिभ एक नेगतिफ ले लिया तो डरेक्शन का सिर्ए उगे उनकी डरेक्शन कैसे रहोगी जल्दी से बताओ डरेक्शन राव्ग पोजिटव टू नेग्टिव जल्दी से बताओ तिनो पोंट मैं किसीको भी दिंपक समस्य तो नहँ कना है एक बार सभी थम्ब कर दो एक बार सभी कर्दो कि कोई दिक्कह समस्य ना व्यायाो जल्दी से हुआ कि एक बार सभी थम्ब करंदें कर दो हो हिए एक पर सभी थम्ब कर दें कर Chemistry हम यूँ लाएंसर दिखा है किा आगे समझ में सभी को अब हम देखते हैं पुश नाउस्ट पूर पॉपर्टीज देखते हैं ठीक भाइं अनुश चछुथे नमबर की पॉर्पर्टे देखो अब बहूत बड़ी आत्रिक्यां में है अब एक बात बता वो जह एक एक यह वाली क्या यह आपस मेंमें इंटर्सेट कर संगया आपको छोग बिल्कुल इंटर्सेट निकार सकती क्यूं हमें साइस की ड्रेक्शन पोजटीव स ór गड़ी तरफ रहाँ की तरफ कैसी रहाँ मेет कोगी उस्यूंक और दो डारेक्शन कभी भी एलेक्टिक फिल लाइन्स की हो नहीं सकती दो डारेक्शन एलेक्टिक फिल लाइन्स की हो नहीं सकती चैने का मतलब यह हुआ कि two electric field lines two electric field lines और यह important भी यह important भी आपका ठीक है यह आपका important terms अलग से बुछा नोट चैंज एफ यह नोट इंटरसेप्ट चैन नोट इंटरसेप्ट तो इंटरसेप्ट तुई एच अदर तू एच अदर iach other, because, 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 अगर ऐसा होता है, तो क्या condition वनेगी थ्यान दो भई, अगर ऐसा हो गया बाईया, कि अगर यह positive है, और यह क्या है, negative है, अगर यहां सा positive सा negative की तरफ न हमें, especially एक बात आख पता हो, बस क्या बात पता, कि हमेसा selective re-lines की जो होती है, पोजिटिव से किसकी तरफ नहोती है नेगटिव की तरफ नहोती है डारेक्शन की डारेक्शन किसकी तरफ नहोती है पोजिटिव से नेगटिव की तरफ नहोगी लेकिन अगर सपोज गरो यहां से निकलते वक्त यहां से निकलते वक्त इसने यहां पर काट दिया यहां पर तो देरक्सन सौंगी हमाँ पता नहीं चलनेंगा कि यह वाली किधर की तरफ टरोब इस उनलते में टॉर Conference 17 बीकोज दे सो इस विज़े से इलेक्टिक फिल लाईनस में कितनी डार्क्षन हो ज़ा दो दीशा परतंत कराएं कभी नहीं हो सकता केवल एक ही दिशा हो सकती है कौन सी डार्कषण हो सकती है positive to negative इस विज़े से electric field lines कभी भी कभी भी आपस में नहीं काटती electric field lines कभी भी आपस में नहीं काटती समझ मागए वाला point जल्दी से बताओ चोत्था point समझ मागए सभी को एक बार सभी थंब कर दो भाईया एक बार सभी थंब कर दो कि समझ मागए अच्छे तरीक्य से जल्दी बताओ बई, चारो प्रोपर्टी समझ मा आ अगि आपको अच्छा तरीकस है, फिर पांच बे और छटी प्रोपर्टी बताता हों आपको, जल्दी बताओ समझ माई दे बात आपको, फिर्ल昨 electr evening अब देख लेते हैं सो कोन से प्रोपर्टी अपने, कुण से नंबर की प्रॉपटी चौत tuttiफ चारत प्रॉपेटी होगे पाँची प्रॉपेटी यहाँ प्रॉपेटी यहां पर देख लेंगे पर दिहान पूरवक। अगर मनने आपसे कहा एक पोजितिव пом IRA पार्टिकल ले लिया मतलब पोजितिव ले लिया और दूसरा भी पोजिटिव ले लिया तो ये मतलब भार की तरफ नहीं तरफ द्रक्सान रहा होगी की इस तो इस प्ुश यह सकता है किया की आगगि अभी क्लिकल आशकता है कि आइसा इस्थान हुप सकता है कि तो और आप गजो और उनके को ना कोई परतिकर्शन का केस हो हाज ईसा हो सकता है ऐसे पोइंट को बोलते हैं एन पोइंट क्या बोलते हैं एन पॉयंट जहाँ पर वह एल्ए लैंस पोची ना पया तो यहां पर को तो एक वोग्य हो ना तो यहां पर योग ना कि टो रैफ्ल संकर ना थो neurotrans on सोगर ना अपर समझ सोगर हुद और उट रेक्शन सो गराथ तो ऐसे बिंदु को बोलते हम नोट्राल प्वेंट्प उदार सीन बिंदू कुई दिक्स समस्य को भी जल्दी से बताओकौ किसीगुः कि जल्दीस बताउ super मगरे को थिक्का समस्य तो ना किसी को भीया तक जल्दी से बताऊंगे कोई दिक्क समझत ना सभी को जल्दी एक बार सभी थम कर दो फिर आगे चलते हैं ठीके भी एक बार सभी आगे चलते हैं ठीक है जल्दी एक बार ठंब कर दो सभी तो यह सभी एक बार ठंब कर दो फिर आगे चलेंगे ठीक है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अब एक आद्धी और प्रोपर्टी देख लेते हैं अगर कोई आप सब उच्छल लगा यहां पर आपको एक जवाब देंगा बहुत लगा थोड़ा ध्यान देना थोड़ा ध्यान देना कि अगर कोई आपसे यह वाला कुश्चन बहुत आपको मतलब रटाया जाता है यह वाला कुश्चन आपको बहुत ज़्यादे रटाया जाता है लेकिन एक बार ध्यान जो समझ लो कि कोई अगर कह लगा आप से कि लाइ क्यों करते हैं रैपल संसों क्योंक्यों करते हैं आज यानि कि परतिकर्ण तक्यों करते हैं इगए आछ पारी कि रैपल संचो क्यों करते हैं थोड़ा ध्यान समझना और चर्ज ज्फ होते हैं अंलाइक चार्ज ज्यों ठीश पंद में मेत आत्रेक्शन जो करते क्या सो करते हैं अट्रैक्शन सो करते हैं अट्रैक्शन सो करते हैं यानि कि आगर संसो करते हैं क्या सो करते हैं आगर संसो करते हैं उसका क्या रीजन हो सकता है यानि कि जो हमारे समान आवेस होते हैं समान आवेस होते हैं वह हमें सब पर्तिकर्शन सो करते हैं और यह से समान क समयतिय कि हम जातीय भी लिखा आजाता है और इसे मितलत समझते इसका तो सब्सक्राइब को समझते हैं सब्सक्राइब करते हैं अब थोड़ा ध्यांत समझी हो देखो पहला के सब्सक्राइब सब्सक्राइब करो अगर मैं आप से कहा रहा हूं एक तरीक्ण से अपने आप मैं मतलब इस तरीक्णष्य त्रीक्ण ओढ़कियें पिले कि तरीक्ण पर आपकी तो अगर तरीक्ण सब्सक्राइब और यहां पर क्या रखा हुआ है और यहां पर कोई यह प्लस क्यू चार्ज पार्टिकल है फिलस क्यू चार्ज पार्टिकल है ठीक है यह सपोज करो यह प्लस क्यू चार्ज पार्टिकल है तो सिद्धी सी बात है प्लस सर यह प्लस है क्या होना है क्या होना है एक बात बताओ यह बढ़ाने की कोसिस करेगा और यो वाला भी अपने रेंज बढ़ाने की कोसिस करेगा तो जब यह अपने का काम करती है किसका काम करती है किसका काम करती है किसका काम करती है किसका काम करती है जब दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव होते हैं फैलने का प्रवाइं का काम करती हैं और फैलने के करन यह क्या कौन सी कंडिसन्स हो करती है जब यह फैल लेंगी तो इस वाले को दूर यह इस से क्या होंगे कि भाईया तू थोड़ा सा परेना चला जा यह नूम यहां तक तो मेरा छेतर है ठीक है वो कहाओगा कोई बात ना भाईया आ ना चला पर जब खुलने का काम करेंगी दौन्दों आप से मत हैं इनकी तो भाईया यह क्या sortie करेंगे रैपल्स भोगरेंगे तूर हटेंडेंगे क्या सो करेंगे क्या करेंगे और गयर परतिकर्सन्स को फ्रादिकल को करेंगी जर टिया टीम ने चले जाऊंगी अंदर की तरफ नचले जाओंगर तो यह बीफिर क्या करेगा कि अगर अभी यो space तो खल लिए हो गया तो यो इस space में आने की कोशिस करेगा तो इस वज़े से यो इस space में आता आता इससे क्या हो जाता है attract हो जाता है समझमाई मेरी बात यानि कि electric field lines किसका काम करती है कि electric field lines किसका काम करती है यहां पर सुकडने का सिकूडने का काम करती है किसका काम करती है सिकूडने का काम करती है कोंट्रेक्ट होने का काम करती है जिसके करण कौन सा सो करती है यह अट्रेक्शन सो करती है क्या करती है अट्रेक्शन सो करती है भई ठीक है भई आकर्शन का कुन सो करती है जल्दी से बताओ अब आपको समझ मां गया कि सेम सेम चार्ज और अलग अलग चार्ज कैसा कंडिशन लिए इन दिखाते है जल्दी से बताओ समय माहला आगे सभी सभी को बीकस समयस्य तो नए हां तक किसी को भी इस्ट्र認 परीज्ट बताओ को एक थरुवां जल्दी समय समय स्थर्ण आपगे हैं ऐना या फिए बाग्ण भाई खैना अब अपने इंपोर्टन्ट एक Topic कि है एहां मारा इंपोर्ट möchte एगली हाड़िंग सब इस्ट्ुडेंट इलेक्ट्रिक टेम क्फिल्ड इंटन्सिटी ओफ इंटन्सिटी ओफ सिहूंट अग्रएंसटे ओफ एलेक्त्री क्या क्फ से यसे हिंद्य का बोलतीं है वेद्द्ध छेत्र की सिवर्थ वेद्दु टटू कि है मैं में स्ट्रेंथ पिकर दोनिव है नेचस्टेंब बाएँ और चुन्हें क्षेट्र सामर्थ लिए इंपोर्टेंट थोड़ा सा यह इंपोर्टेंट ट्राइपनेस आप से पूछ लीजातीच वाट यह सफनेशन एकदम काम की इंपोर्टेंट डैफनेसन थोड़ा ध्यान सवाइँ चलेंगे अगर मैं आप से कहा लगो strength और intensity का मतलब क्या होता है किसी भी चीज को जल्दी से अपनी तरफ खैचना या किसी भी चीज को अपने से दूर भागाना वै एलेक्टिक फिल्ड में तो यही दो बात हमें ध्यान से समझनी है कि दो इतो केस होता है या तो attraction का होता है अगर मैं आप से कह रहा हूँ कि कोई चीज एक तो दूर हटा दिया क्या गरते एक दूर अटा दिया और पास में आग दिया तो इसका मतलब है भाई या दो केस यहां से होते होंगे कि कि किसी भी point charge particle के उपर इतना force लगा दिया जाव है चाहे तो वह दूर हट जा चाहे तो दूर अरज चाहे उसे जल्दी से पास में बुला ला ला है तो इसी वज़े से मालो सपोज करो यह कोई point charge particle है मनने कहा दिया plus q note है और इसे जल्दी से इतना force लगा कर इतना force लगा कर अपनी पास में बुला लिया या दूर भगा दिया अपने पास में या तो फोर्स लगा लगा कर बुला लिया या अपने पास से फोर्स लगा कर दूर भगा दिया तो ऐसी चीज को यह बोलते हैं इलेक्ट्रिक फिल्ड इंटेंसिटी तो भाईया किसे लेका रहे हैं हम किसे लेका रहे हैं आप कहोगे चार्ज को लेका रहे हैं किसकी हैल्प से लेका रहे हैं और इ भी एक वैक्टर क्ववक्टिटी हैं तो यह यहाज होगा तो दुन्नों खाटे सो तुन्नों खार रेश हो जाए जानिक एई-स फॉर्ट खोस इस छैंट पोला और अगर लैक्तिक पोल्ट यह biology पार्टिकल पॉइंट चारज पार्टिकल तो लो रेसों को क्या कहते हैं पॉइंट चार्ज पार्टिकल यानि कि दुनों के रेसों को क्या कहते हैं इल्यक्टिक फिल्ड इंटेंसिटी कहते हैं व्यद्ध छेत की तीवरता कहते हैं ठीक भी यानि कि व्यद्धुत बल्ड व्यद्धुत बल्ड और और इसे क्या कहते हैं हम बि सातंत बतायों यह से इसकी दायमेंशन कितनी हो जायोगे या यूनिट्या जाएगी डायमेंशन या तततो आध्रक देखलो का इसका ही और इक बार ध्यान से समझेंगे अगर मैं आप से क्या लगों सब से पहले मैं इसकी डायमेंशन देख लेता हूं तो क्या देख लिए तो हुआ देख लिए तो लिए देख लेता हूँ कि तो आप क्या होगे दीमा क्या होगे एक ज्विमाद देखना चाह रहा हूं इस यह वेक्टर की कि देखना चाहरों लेक्ट्रफ एक उडग की है आप पर जाने के बाद कैसे हो जाओगी माइनस फिरी और यह भी क्या बन जाओगा हमारा माइनस वन तो यह तो इसकी होगी वह वीमा ठीक है घमेंसर मरेकत में संद है किसी को भी जल्दी शेबताओ सोधोरे खाय किसी को भी virus जल्दी से बताओ वह दिक्क्त समस्यतों आक सिकुभी अ कि जलो कि एक बता को दिक्क्त समस्यतों आक सिकुभी ठीक भी और अगर इसके मैं युनिट के बात कर लगो इसके मैं किसके की बात कर लगो यूनिट की बात करें लगो यूनिट की इसे तो मैं हमां सभी नीकाल सकता था लेकिन इसका wün देख लो स्कामात रख्या हुआ लुहन Sakawa हो जिंए आप चाहिए सभी निकाल सकते हो एम क्या होता है किलोग्राम का केश को सब्सक्राइब करता है किलोग्राम यह लैंद को सब्सक्राइब मीटर और यह किसे सब्सक्राइब करता है ताइम को और यह क्या है हमारा एंपियर तो यह हमारी हां सभी हम इसे निकाल सकते हैं ठीक भी यह जल्दी से बताओ को दिक्कत समस्य तो ना किसी भी स्टुडेंट को जल्दी से बताऊंगे कोई दिक्ष समस्य तो ना किसी भी स्टुडेंट को ठीक है भई जल्दी से बताऊंगे कोई दिक्ष समस्य तो ना है किसी भी स्टुडेंट को एक बार थम्ब कर दो सभी एक बार थम्ब कर दो सभी जल्दी एक बार थंब कर देंगे यह सभी एक बार जल्दी से थंब कर दो ठीक है फिर अगले पॉइंट पर चलते हैं अगले पॉइंट पर चलते हैं फिकी अगला हमारा छोटा सा डारीवेशन है हैं तो हेडिंग है हमारी बिंदू दू आवेज के कारण के से चु juice के कारण तीवाड सिन दू और सिबर्टा की है चिटीयां सिटी ओफ एल्लैक्क्तिक फिल्ड इंटानसिटीच लित PL ओफ ऐलेक्ट्रिक फिल्ड और लेक्ट्रिक फिल्ड लेक्ट्रिक फिल्ड है कि तो टूए प्ट्ट्र जार्ज पॉइंट तो टार्ज पार्टिकल और थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे मेरी बात को अगर मैं आप से कहूं मेरा एक क्या रखावा आँ पर चलो इसे थोड़ा चेंज कर लो अगर ये प्लस q.charge रखावा है और इससे कुछ distance पर क्या एक काम करो भाईया काम करो इससे प्लस ही माल लो प्लस q.charge रखावा है यहाँ पर इससे कुछ distance पर इससे स्टेंस पर इससे प्वोई छाइथ पे प्लस यह भी पोजिटीव फैंप तो एल्क्टिक पोर्स काहां करत तरफ न सलच अफ देज़ेगा tent वाहर की तरफ नहीं लहेगा तो अगर मैं आहिए सह क्याव लगह twitter से डिरेक्षिन में यह लगेगा तो अगर मैं आप से कहल लगूं कि यह Newton का क्या वो Clumps क्या formula था आप कहोगे Clumps का formula था वन अपोन फॉर पाइपसल नोट वन फॉर पाइपसल नोट अब एक बाद बताओ F is equal to 1 upon 4 पाइपसल नोट फॉर पाइपसल नोट क्यों की वैलू कितनी दिखाए दे रही है आप क्यूं यह रही Q1 की और Q2 की वैलू कितनी दिखाए दे रही यह दिखाए दे रही Q0 और निच्छे क्या जाओ गए हो आर स्कूर इसे की वैसन नंबर आप फर्स्ट क्या दोगे क्या क्या दोगे इसे की वैसन नंबर फर्स्ट क्या दोगे अब एक बाद बताओ अभी थोड़ी देर पहली इल्क्रिक फिल्ड इंटेंसिटी का फॉर्मला लिखाए आप प्याद दोगे श्यद की तीवर्दा का क्या फॉर्मला लिखाए आप जल्दी से बताओ आप क्यों होगे हम लिखाए हैं वैक्टर इजिकल टू एफ वैक्टर अपोन क्यू नोट लिखाए थे अच्छा एक यह पाद बताओ अगर इस एक्ण्र वैल्लव की वेक्ट्र कीर्ट को यहां पर रख दि जावे यहां पर रख दिजावे एक्षा की कि आपके ज़क्गर एदा आओ आप उपर क्या है क्यों क्युलोट थीग है और निच्छे क्या था ऴह एसका भी तो कंपनी को यह निच्छा चला है क्यों नोट और जैसे इससे कट जा हो गाते की में कितनी जाओंगे 1.0 4.0 आपको याद रखना यहля ये हमेशा हर बार हमारा यूज होगा चाहे point charge particle के लिए या आगे तक के लिए कोई दिक्क समस्या जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ कोई दिक्क समस्या है तक किसी को भी student को भी जल्दी से बताओ और फिर आगे चलते हैं ठीक है बई? ये तक एक बार सभी थमब कर दो फिर आगे चलते हैं बहुत बढ़िया तरीक्के से जल्दी से बताओंगे कोई दिक्क समस्या तो नहाए ठीक है भी? कोई दिक्क समस्या तो नहाए चले आगे भी? आभी चले आगे बहुत बड़ी हैं ठीक है अगे चलते हैं अब देखते हैं एलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है अब यह हमारा अब देखते हैं एलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है अब देखते हैं एलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है एलेक्ट्रिक डाइपोल एलेक्ट्रिक डाइपो देखो भई नाम से आपको पता चल ला होगा यहां से आपके derivation बनने की और simple format को question पुछ जाने की संभावना होती है तो इस वेसे में से important कर देता हूं इसे में क्या कर देता हूं important एक बाद बताओ dipole का means ही क्या होता है अगर आप सही तरिक्के से देख लगो dipole का means होता है दो दूरू हो और दो धूरू होने का मतलब क्या हो सकता है एक positive हो सकता है एक negative हो सकता है यानि कि dipole होने के लिए अलगलग different different charge का होना बहुत जरूरी है तो ठीक इसी परकार से ठीक इसी परकार से अलक्टिग डायपॉल को हमेसा याद रखने का एक मैथड बता रहूं आपको हमेसा इलक्टिक डायपॉल की जो डायक्सन होती है वो नंसे रहा कि जो olmasıर्घण का दायोयस से तो इसी बज़े से मैं क्या गाम करता हूँ डाइग्राम बनाते वक्स सबसे पहला आपको इधर नेगेटीव ही रख लो और इधली सैड में क्या रख लेता हूँ यहाँ पर दली सैड में रख लेता हूँ पोजिटिव ठीक है और एक बिच का एक पॉइंट को मैं कहा देता हूँ क्या इस संबर यहाँ तक की डिस्टेंज को क्या कहा देता हूँ अडिका भी यह इसे भी आइल कहल देता हूँ तो टोटल के बीच की हैं ठोल डुटल डिस्टेंस कितनी हो जाओगी तो आप से कहता है कि अपकर शानको करते चलो पी इस रहते बागों को किसे represent करते हैं P से इन दोन् ों में से किसी 1 का magnitude, इन दोन्नों में से किसी 1 का magnitude, एकका magnitude support करो मन मन ने माइनस क्यूं ले लिया, तो माइनस क्योंका magnitude इन दोननों के बीछ की डिस्टेंस क्यों कितनी है? 2L है. क्या है 2L है ? तो यहां सब पी की value तो किपकि क scarf के क्यों कुना टूल क्या आगे क्यों गुना टूल ठीक है तो यह एलेक्टिक डाइपोल का फॉर्मुला आ गया आप कहते हो कि मैं हम माइनस ना लेका पिलस लेका चलेंगे तो जब भी तो वही फॉर्मुला बनेगा पीज गल्टू क्यों का मैगनिटूड मल्टिप्लाइट टूल य टोड़ा सा एक बार ध्यान से देखें अगर मैं आप से कहल लगो कुछ इंपोर्टेंट फीचर्स इसके इंपोर्टेंट फीचर्स डारेक्शन कैसी होती है एलेक्ट्रिक डाइपोल की डारेक्शन कैसी होती है तो डारेक्शन बताना हमेसा नेगेटिव टू पोजिटिव होती है कैसी होती है negative to positive देख लो पहला इस वह समनन नेगटीव बना तुम्हारी फाया देखेलिए के लिए तो कैसे रहा होगी नेगटीव ठोल्च लैतरिक क्योंकि मैं इसकी डाइमेंशन क्या हो गया घ्री ओकी तो क्योंकि पॉनिट होगी कुलाब कुक यूंट इसकी डैमेंशन क्या होगी इसकी कुलाम के तो हम क्या लिछतका है Q is equal to IT Q is equal to क्या लिखते है IT को 80 लिखते हैं इस परकार से और multiply length को क्या लिखते हैं लिखते हैं तो यह क्या जाओगी कि एल T A इसकी क्या हो जाओगी dimension हो जाओगी क्या हो जाओगी इसकि वैम यह ऐसके डायमेंशन हो जाओगी ठीक है भाई उनिट होगी और यह क्या हो गया फोर्मला किसी भी स्टुडेंटको कोई दिक्क्क समस्य हो न्यांते हो एक बार नौट कर लो जल्दी से भातरीन तरीक्या से ठीक भी कि अधिक भी एक बार सभी अत्तका नौट कर लेंगे फिर आगे चलते हैं कि अधिक बार सभी अत्तका नौट कर लेंगे फिर आगे चलते हैं जल्दी से note कर लेंगगे और एक बार थंब कर देंगे यह सभी जल्दी से note कर लेंगे और सभी थंब कर देंगे एक बार कि कोई दिखका समस्य में फिर अगय चलते हैं फिर आगय चलते हैं फिर और अब All collector intensity दोतरिक्क्य से निकले जाओगे डाइपॉल के केस में देखो वै चलो एक prisgan लिखवा जET À 따라ूं आपको होता भैतरीन तरीक्य से एक लिखवा जट लिखवा जो आपको द्सरे ऑने काम करना है तो है इंसीटि of electric field due to a electric dipole intensity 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 of electric field intensity of electric field electric field due to a due to a electric dipole due to a electric dipole तरी क kän थ है इसका मतलब है वैद्दू दृरू के कारण वैद्दूत्टू । दृू के कारण तो ने वाद्दूत्व छेत्र की वैद्दूत्ड च्हेत्र की थीवर्ता वैद्दूत्च्हेत्र की तीवर्वा, तो इसे दो Türkiye से निकालते हैं दो तरिक्के से लिकालते हैं पहला केस है हमारा अंड फिसके हैं एक कोई ऑलते हैं इसा पहले वाले को हिंदियां बोलते हैं अक्षे इस्तिति अक्षे इस्तिति और इसे हिंदियां बोलते हैं निरक्षे इस्तिति एक बार यहां तक का सभी एक बार हैडिंग लिख लो फिर आग्गे चलते हैं निरक्षे इस्तिति और इनके बारे में एक बार बतातों में क्या है एक बार सभी हैडिंग लिख लेंगे सभी ध्यान पूर्वक्ट ठीक है लोड साइड कर लोड साइड रोड साइड और इस अक्षे श्थिति को अदूसरा भी नाम और है एक है अनुदैद्य श्थिति अनुदैद्य श्थिति और इसका नाम है अनुपरस्तिस्तिति, कोन से इस्तिति? अनुपरस्त, अब इनके बारे मैं सही तरीके से समझाओंगा मैं, अनुपरस्तिस्ति, ठीक भी है? एक बार यहां तक का नोट कर लेंगे, और फिर अगया चलेंगे, ठीक भी है? ठीक है बई एक बार जलनी से सभी थंब कर दो कोई दिक्का समस्या ना है और मैं आपको एकक समझाता हूँ फिर ठीक है एकक समझाता हूँ पहले नंबर के लिए लेते हैं यह वाली पहले नंबर के लिए लेते हैं यह वाली एंड ओन दी पोजिशन की यह दूसरे नंबर की यह भई यहां ठीक है तो पहले नंबर की कोई लेता है एक बार ठीक है तो हैडिंग लिखेंगे सभी स्टुडेंट एंड ओन दी पोजिशन एंड ओन दी पोजिशन एंड ओन दी पोजिशन यानि कि इसा बोलते हम कौन सी इस अक्षए इस्ति दी फिर इसी बोल देते हैं अनुदाइद देए इस ते लियुक्त करें देया हम एक बार यहाँ तक आ干 हेडिंग आप नोट कर लेंगे यह एक बार ठीक है चलो थोड़ा सा निच्छा कर देता हूं कि रेंट को दिक्कत आती है यह तक बताओ को सब्सक्रारी कि मैं सिर्फ कर देता है यहां से क्षैंश बता हुआ इस सोब्सक्रार्श कर देता हूं कि अब यहां से यहां तक कहते हो अард transition बिल्कुल सही बात है हमने यह तक कि आपकी बात यहां ली बया अब यह एक बात बताओंगे जरब यहसे एक बात बताऊंगे कि अगर इसी LINE मतलब एक इस तरीक् Buddies एक यहाँ पर इस P पर एक P रखा वा है इस पर चार्ज पार्टिकल लग दिया मनना Q क्या रख दिया भाया इस P पर क्या रख दिया प्लस Q चार्ज पार्टिकल लग दिया एक बार अब ध्यान से देखियो, अगर सबसे पहला मैं पास वाले से देखता हूँ, सबसे पहला मैं किस से देखता हूँ, पास वाले से देखता हूँ, क्या देखता हूँ, पास वाले से देखता हूँ, अगर मनने आप से एक बात कही, कि भहिया, कि देखो भई, एक चीज और ध्यान रखना इस अग्य जितने भी आपके कंडिशन चलेगी इस वाले बात को याद रखना ओसे लेकर हमेश्चा ओसे लेकर और जहां पर यह पोइंट रखा हुआ है यहां तक की हमेश्चा आप डिस्टेंस जो मानना हमेश्चा आपको अभी भी बता रहूं मैं ओसे ल ओ यहां सारे कुष्चान आपके सॉन होगे ठीक है अब ढोड़ा सा अध्यान त्रह्चा नियो मेरी बात alliten इसके करण देखो है प्लस लासrous很有 है और यह आओ यह प्लस Kinत कैसा होगा अपहार की तरफ नहीं तो ईपलस कैसा होगा बहुए तो पहार की तरफ ने तो तो फोर्स लगने के कारण इंटेंसिटी आई तो इस वाली इंटेंसिटी को मनने कहा दिया इवन वेक्टर क्या कहा दिया इवन वेक्टर ठीक है यो प्लस क्यों के कारण इस पर देख लिए एक बार तो अब की बार क्यों के कारण इस पर देखे हुआ एक बार यह प्लस है एक बार यह माइनस तोपलस- माइनस क्या करेगा अंदर की तरफ हने इंट्र्अ करएगा क्योंकि एक तो अंदर की तरफ नई जैनके और की तरफ न Diriman वाले पॉइंट की एक बार किसके कारण देखी आप बार भहिया किसके कारण देखी। इसके Κारण देखी तो हमारी मिल गी intensity two क्योंकि attract गश्रकत कंस धिकार था है यह तक बताओ डायगराम समझ में आगे सभी को अब यह डायगराम समझ मा आगे सभी को ई-अ-ब sadly दायग्राम आगे समझ में हैं खिष्टी कोई दिखके समझ से दो ना एक बार सभी थंब करतो डायग्राम समझ अगे हो तो जल्दी से अग्यों मुझ्ज पता लग जाएगा आप कर रहे हो जल्दी से अब देखो एक बार धियान से एक बार सभी student धियान से देखेंगे इस बात को student एक बार धियान पूरवक देखेंगे इस बात को एक बात बताओ यहां से लेकर है इस वाले point से लेकर है और इस वाले point तक के बीच की distance कितनी रह जाओगे आप क्या ओगे इसकी distance रह जाओगे अगर इस पूरे R मैं सब देखने हैं मुझें आ रह यह रहा और यह तक क्या है है ? तो यह क्या हो जाओगी, आर प्लस अल हो जाओगी, कोई दिक्क्र समझता किसी ऑह स्टूडेंट गो कोई दिक्क्र समझता ना हो, यह विख अगि डायग्राम में एक बार सभी नोट कर ल palavras जल्दी से, एक बार डायग्राम को सभीढों क कर लेंगे जल्दी से, ठीक भी यह, जल्दी बताओ को दिक्क समझतों ना किसी को भी को एक वर जल्दी बताओ कोई समय सब्सक्राइब थंब कर दो वही जल्दी से और फिर अब मैं क्या काम करता हूं इससे आपको केश बतातों यहां से ठीक भी बस डाइग्राम इताज जो समझने स taught accomplish वाक्यत कि तो तो एसी एभा अब सबसे पहला मैं क्या देखना चाहता हूं एलेक्ट्रिक इन्टेंसिटी एंटें लेकट्रिक इन्टेंसिटी टू aunis टूलस चार्ज बिलस क्यों चार्ज तयाने कि प्लस क्यों चार्ज के करण कारण त्यूरता यानिकि यहां पर लेक्ता हूं प्लस क्यूं आवेस के कारण त्यूरता तो प्लस क्यूं के कारण देखना पड़ेगा और प्लस क्यूं के कारण जो त्यूरता थी हमारी ह fresh intensity देखना है एक भर फ्लस क्यूं क करण intensity कौन सी ती ईवन नंबर की थी इससे थोड़ा सा कम कर देता हूं मैं अ लोग कम नहीं हो रहा अगे चलते हैं यह तक की बात बताओ एक बार जल्दी से तो भी यह इंटेंसिटी का क्या फॉर्मला होता है अभी आपको बता गाया था इस लेकिन प्लस क्यों के कारण कितना हो जाओगा यह वाली इक इस इस्थान पर तो हो गया इवन तो वन अपन फॉर पाई एपसल नोट फिलस के कारण देख रहा तो प्लस का क्यूं प्लस का क्यूं अब इंटेंसिटी में कोई मतलब नहीं होता तो क्यूं लिख दिया और लेंकिन k iq कित और माइनस लेकर चलेंगे और जब माइनस का लेकर चलेंगे तो कौन सी और पिलस एल जब हम पिलस का लेकर चलेंगे तो और माइनस लेकर चलेंगे तो और पिलस ल यह वाली चीज लेकर चलें ठीक भी हो तो देखो एक बार ध्यान से एक बार देखो धियान से तो यह क्या हो जाओगा हमारा और माइनस और माइनस एल का क्या हुआ इसक्वेर हो रहा ना तो इससे कह दो इक्वेशन नंबर फस्ट अब की बार किसके करण इंटेंसिटी देख रहेंगे इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी पिल् कि इयुटी टू पूज़् कूउ चार्ज याने कि मानस क्यूं ऑवेश के करण तीवर्ता फीक है इसके करण देख लेत एक अब देखो Uskे कारण माइनस वाए कारण कितनी ली थी people a e2 ले ओँगे तो one upon four capsule note or 4 actually 1ड़ ऑप सुचोगे कि माइनस में आपने क्यों माईनस का क्यों क्यों नहीं लिए क्योंकि intensity हमिए सब फिलस में होती है ध्यान ना कहिए एंटेंसिटी हमिइस सब समर्ण देखो कि cud बात बता Way जंधिस है दोनों की डारेकशन कैसी है ऑन और से फ्लेंटू की आसर ड्रसां ड्रक्षिन बढ़े ऐख इसका मतलब है अपॉजट इंतेंसिट three केस्वा हो जाता है आारिट्म मुझे चूरी इत ड्रसान अपोजिट डिसा वूति यह से तो क्या uğजाऊँगा हमारी टोटल इन्टेंसृटी जोगा नेट इंटेंसिटी यानि कि कुल तीवर्ता जल्दी से बताओ तो कुल तीवर्ता हो जाओगी E1-E2 E1-E2 अब आपके मन में कुश्चन आओगा कि E1 में से E2 को घटाया E1 में से E2 इसमें से घटाया क्योंकि पिलस वाला पहले है यहां पर देखो एक बार जल्दी से पिलस वाला कैसे बहुँर यहां पिलस वाला स्में इंटेंसिटी तो जडर पावर किश्की है एक बार देखो यहां पर जल्दी से Q upon R minus L whole square minus Q 1 upon 4 pi epsilon Q upon R plus L whole square गी होvell को यह से बने होगे और जल्दी से कोमन ले के दिख JUST 1 upon 4 pi epsilon और Q भी कोमन आ गया यह से 1 upon R minus L whole square minus 1 upon R plus L whole square गी होगे होगे हमारी terms ठीक है जल्दी से और थोड़ा जल्दी solve करो इसे और जल्दी से थोड़ा solve करो जल्दी से is equal to Q upon 4 pi epsilon note Q upon 4 pi epsilon note और यहाँ पर आपने जब L से लिया होगा आपने जब L से लिया होगा R minus L का square और यहाँ पर R plus L का क्या वा ना square इसे यहाँ पर वेज़ो R plus L का square minus R minus L का square और इसे थोड़ा simplify करो Q upon 4 pi epsilon note Q upon 4 pi epsilon note और जैसे इसको खोल लोगे आप R square plus L square plus 2RL 2RL minus R square plus L square minus 2RL और निच्चे क्या बनिया होगा अगर आप इसको देखोगे A plus B, A minus B यानि कि R square minus L square का क्या बनिया होगा यहाँ पर square बनिया होगा जल्दी E is equal to आप क्या होगे Q upon 4 pi epsilon note Q upon 4 pi epsilon note और यह वाले टम से यह माइनस की हाँ खतम यह खतम तो यहाँ कितना आगिया 4RL आगे हैं और यहाँ से क्या बना R square minus L square का square यह बना भया अब एक बात बताओ यह तक आने के बात मैं कुनसी L की distance जाद है या R square की मलब L की distance जाद है या R की distance आप क्या होगे R की distance R की distance जाद है किसके मुकाबले मलब L के तो यहाँ पर L square की value लगबक कैसे हो जाओगे हमारी 0 हो जाओगे क्योंकि L square की value लगबक 0 condition करेगी यहाँ से ठीक है भी यहाँ तो जैसे हमारा यह terms आई तो E is equal to Q upon 4 pi epsilon note Q upon 4 pi epsilon note 4 R L और जहाँ पर हमारा L square तो हमाँ पर क्या रख दोगे 0 रख दोगे 0 का square इस तरीके से और यह आगे हमारा Q upon 4 pi epsilon note ठीक है भी यहाँ और 4 R L upon क्या बन गए हो R की power 4 इस तरीके से बन गए हो ठीक है और इसे थोड़ा simplify करो इसे थोड़ा simplify करो क्या simplify करो गए E is equal to देखो इसे हम क्या लिख सकते है Q multiply 4 को 2 multiply 2 R L लिख सकते है और निच्छे क्या है हो 4 pi epsilon note multiply R की power 4 यह है तो E is equal to Q गुना 2 L A से लिलो Q गुना 2 L यह क्या हो गया यह आप P बन गया होगा क्योंकि P का फॉर्मला होगा है यह लिखते है P is equal to Q गुना 2 L यह ठीक भी है क्या बच रहा उपकर 2 R बच रहा है और निच्छे क्या बच रहा 4 pi epsilon note R की power 4 यह क्या केस बन गया होगा यहां से इका जल्दी बताओ क्या केस बन गया आप क्या होगे इका केस बन गया होगा E is equal to 1 upon 4 pi epsilon note 1 upon 4 pi epsilon note 2 pi upon R की power 3 यह हमारे पास intensity निकल के आगी intensity निकल के आगी कोई दिक्का समझा किसी भी student को जल्दी से बताओ कोई दिक्का समझा किसी भी student को ठीक बई आज के लिए इतनाई काफी all the best सभी को all the best सभी को ठीक बई एक बार सभी थंब कर दो अजाए लिए उल्साइब उल्साइब झथ कर दो कर दो कर दो आज़ यह उल्सा समझा जल्साइब आज़ जिल बार आझा झाल झाल